दोस्तों, बहुत समय से हम सभी लोग बीएसएनएल के 4G service का पूरे देश में लॉन्च होने का इंतज़ार कर रहे हैं और प्राइवेट टेलीकॉम कंपनीज़ के टैरिफ प्लान्स में बढ़ोतरी के बाद हम सभी को बीएसएनएल के 4G service की और ज़्यादा ज़रूरत महसूस होने लगी है। लेकिन दोस्तों, अब हमें BSNL 4G के लिए ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा, क्योंकि ये न्यूज़ निकलकर सामने आ रही है कि बीएसएनएल का 4G हमें इस फाइनेंशियल ईयर के सेकंड क्वार्टर में, यानी कि अगस्त सितंबर तक देखने को मिल जाएगा। यानी कि जो कमर्शियल रोल आउट है B S N L four G का, वो अगस्त सितंबर 2022 से स्टार्ट होने की उम्मीद हम कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि बीएसएनएल का 4G पूरी तरह से मेड इन इंडिया होगा और इसे टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और सी डॉट यानी centre for development of telematics के साथ मिलकर तैयार किया जा रहा है। इससे पहले अक्टूबर में हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर श्री अश्विनी वैष्णव जी ने पहला कॉल किया था बीएसएनएल के पूरी तरह से made in India 4G VoLTE service पर। दोस्तों, आपको बता दें कि बीएसएनएल का 4G already India के कुछ स्टेट्स में चल रहा है और आने वाले समय में हमें बाकी स्टेट्स में भी बीएसएनएल का 4G देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बीएसएनएल समय समय पर अपने 4G prepaid plans launch करता रहता है, जो कि अगर आप प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी से कंपेयर करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वहाँ पे ऑफर होता है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इसी तरह की वीडियो हम समय समय पर लाते रहते हैं।